बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to English for grade eight. We are learning unit six और हमारा आज का एस एल ओ है use all types of tenses correctly in speech and writing. बेटा आप सारे टेंसेस सीख चुके हैं, उनमें से कुछ टेंसेस आज हम दोबारा से रिवाइज करेंगे जितने आज पॉसिबल हैं, और फिर जो रह जाएंगे इंशाल्लाह उनको नेक्स्ट यूनिट्स में हम डिस्कस करेंगे। ग्रेड सेवन में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं recognise the form, various functions and use of all forms of perfect, past, present, future and future tense. अभी तक तो मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह ऑल टेंसेस आप लोग कर चुके हैं, बस अब हमने इनमें से कुछ कुछ टेंसेस को बार बार रिवाइज करना है, ठीक है। Let's start with the name of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mentions in Quran, Surah Baqarah, verse 97, Say, O Prophet sallallahu alaihi wasallam, whoever is an enemy of Gabriel should know that he revealed this Quran to your heart by Allah's will, confirming what came before it, a guide and good news for the believers. Yes, my dear students, बेटा इस वर्स को हम पहले भी एक मरतबा डिस्कस कर चुके हैं। सबसे पहले तो ये देखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला is talking to our beloved prophet हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप बताइए, आप कहिए कि जो कोई भी जिब्रील का दुश्मन है should know, उसको ये जान लेना चाहिए कि कुरान जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नासिल किया अल्लाह के हुक्म से। अब इसमें हम वन थिंग के कुरान बिल्कुल जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नासिल किया वो महफूज तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उनके बाद हम सब के पास पहुंचा है। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के जो मुआजिज़ात हैं उनमें से एक ये भी है कि आज तक कुरान लफ्ज़ ब लफ्ज़, हर्फ ब हर्फ और इवन हरका ब हरका बिल्कुल उसी तरह से है जैसे ये नाजिल हुआ। तो ये एक अल्हम्दुलिल्लाह, और ये सब का सब अल्लाह का प्लान है कि कुरान पाक में किसी तरह की तब्दीली पॉसिबल नहीं, क्योंकि उसको अल्लाह ताला ने कहा है कि हम खुद उसकी हिफाजत करने वाले हैं। और ये वर्स इसकी ऑथेंटिसिटी बताती है कि कुरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की स्पीच है और वर्ड बाय वर्ड सेव है। सेकेंडली बेटा, it's a guidance for believers, okay. तो हमारे लिए ये एक देखें, a guide and good good news for believers. और बिलीवर्स कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं, अब देखें हमारे लिए कुरान एक हदायत है और गुड न्यूज़ है। हदायत किस तरह से है कि हमने जो काम करना है वो कुरान की तालीमात के मुताबिक करना है। हम कुछ भी करना चाहते हैं, इसको कैसे करना है, कुरान से सीखें। और गुड न्यूज़ ये है कि जब हम कुरान के अहकामात, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने डायरेक्ट हमें जो गाइडलाइन दी है उसके मुताबिक चलते हैं, तो हमारे लिए गुड न्यूज़ जन्ना, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, सो हम सब और जन्नत में पहुंचना ही असल कामयाबी है और उसका तरीका है अल्लाह के अहकामात यानी कुरान और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। ओके, तो हमने हर काम में कुरान और सुन्नत को फॉलो करना है। अब हम देखते हैं कि इसमें ये देखें हमने इज़ और डिफरेंट हमने इसमें वर्ड्स देखे हैं और हम इसको आज के एस एल ओ के साथ लिंक करते हैं। रीड योर लेसन। बेटा जो भी हमारा वर्ब होता है ना वो हमें हमें पता है कि verb is actually referring to tense, है ना। वर्ब हमें बता रहा होता है ये प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है। तो अब हम इसके बारे में मज़ीद देखते हैं। आपने अपने लेसन को पढ़ना है और identify which tenses are used in it. Okay, तो अभी आप इतना ही करें। Pause the video, find out the verbs and find out the tense and then come back. Yes, my dear students, are you done with it? Okay, good job. हम किस तरह से देखें, सबसे पहला टेंस हमने क्या सीखा था? सिंपल प्रेजेंट टेंस। और सिंपल प्रेजेंट टेंस में हम क्या डिस्कस करते हैं? It is use for regular habits और डेली रूटीन, है ना। सबसे पहली बात तो यह है कि ये हैबिचुअल एक्शंस को रेफर करता है। जैसे I play soccer, the school opens every day, he always forgets. ये अब देखें ये सारी रूटीन टास्क। और every 12 months the earth circles the sun. तो जितने भी नेचुरल फिनोमिनन्स हैं वो सब के सब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में डिस्कस करते हैं। और फैक्ट्स एंड जनरलाइजेशन, जो फैक्ट्स होते हैं जैसे कैट्स लाइक मिल्क, है ना, तो ऑल कैट्स लाइक मिल्क, इस तरह की जो सिचुएशंस होती हैं उसके लिए हम सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज करते हैं। Schedule event in near future, अभी जैसे I am leaving now, I I leave और I come in the class and start teaching, इस तरह की जो आपके स्केड्यूल्स होते हैं उनके लिए आप ये यूज करते हैं। The bus leaves tonight at 6 PM, when do we board the plane, the party starts. अब ये स्केड्यूल हैं तो इनको मेंशन करने के लिए हम सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज करते हैं। अब सिंपल प्रेजेंट टेंस हम कैसे बनाते हैं? वेरी सिंपल, वन थिंग, इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं और अगर हमारा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर, और थर्ड पर्सन सिंगुलर क्या होते हैं? ही, शी, इट और एक पर्सन का नाम, यानी किसी भी पर्सन का नाम, जैसे अली, उमर, आयशा, आमिना, राइट। कोई भी जब एक थर्ड पर्सन को हम मेंशन कर रहे हैं तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं और साथ में उस वर्ब के अकॉर्डिंगली एस या ई एस ऐड कर देते हैं। ये है इसका सिंपल प्रेजेंट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर। हमने बहुत डिटेल में सीखा है, I am just making you to recall it. Okay, नेक्स्ट हमारा टेंस है perfect, present perfect tense. Present perfect tense का क्या स्ट्रक्चर है? सबसे पहले सब्जेक्ट आता है और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव, जो कि सिंगुलर्स के लिए हैज और प्लूरल्स के लिए हैव, और आई के साथ भी हैव यूज करते हैं, राइट। और इसके बाद पास्ट पार्टिसिपल, और पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है? वर्ब की third form. I have tried sushi but I have not. <laughs> I have, अब देखिए यहाँ पर हैव जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, ट्राइड जो है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल है। इसका नेगेटिव बनाने के लिए हैव नॉट या हैज नॉट यूज करते हैं और उसी तरह से वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये देखिए I have not tried sushi, that's so true. Have और हैज स्टार्ट में ले आए तो ये इंटेरोगेटिव बन जाता है, हैव यू ट्राइड सुशी, और इसके एंड पर आपने साइन ऑफ इंटेरोगेशन जरूर लगाना है, राइट जी। Present continuous tense, present continuous tense के सिचुएशन में यूज करते हैं जब कोई काम अभी जारी है। कॉन्टिन्यूस मींस इन प्रोग्रेस, अभी वो कंप्लीट नहीं हुआ। और इसका स्ट्रक्चर क्या है? सबसे पहले सब्जेक्ट और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आता है, और हेल्पिंग वर्ब इस टेंस के क्या है? इज एम आर, ओके। और हमें पता है इज सिंगुलर्स के साथ, एम आई के साथ और आर प्लूरल्स के साथ। उसके बाद प्रेजेंट पार्टिसिपल, और प्रेजेंट पार्टिसिपल जब हम कहते हैं क्या मतलब है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके साथ आई एन जी ऐड कर दें तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल बन जाता है, राइट। और इसके बाद ऑब्जेक्ट और full stop. He is crying means he is still crying, अभी अभी he is crying, that's why हमने कॉन्टिन्यूस टेंस यूज किया। इसके नेगेटिव बनाने के लिए बेटा एक टिप आ, मैं हर मरतबा आपको टेंसेस के साथ बताती हूँ, जहां भी हेल्पिंग वर्ब आता है जिस टेंस के भी स्ट्रक्चर में, उसका नेगेटिव बनाने के लिए उसके बाद नॉट लगा दें, राइट। और इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब को स्टार्ट में ले आते हैं, बाकी स्ट्रक्चर उसी तरह से हम फॉलो करते हैं। यानी ये आपका है ना टेंस स्ट्रक्चर, इसमें अगर हेल्पिंग वर्ब को स्टार्ट में ले आए, उसके बाद क्या आएगा? सब्जेक्ट, प्रेजेंट पार्टिसिपल, ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क लगा देंगे तो ये उसका इंटेरोगेटिव बन जाएगा, right. Simple past tense, simple past tense is very simple. इसमें क्या होता है? सब्जेक्ट और उसके बाद पास्ट फॉर्म, ठीक है, पास्ट फॉर्म उसकी यूज होती है जिसको हम कहते हैं सेकेंड फॉर्म, और उसके बाद ऑब्जेक्ट, और अगर कोई उसके एक्स्ट्रा कुछ भी इंफॉर्मेशन है तो वो एंड पे ले आते हैं। आई वेंट, अब वेंट क्या है? ये गो की सेकेंड फॉर्म है, राइट। गो इज वर्ब और उसकी सेकेंड पास्ट फॉर्म क्या है? वेंट। और थर्ड फॉर्म क्या है? इसका पास्ट पार्टिसिपल क्या है? गो एंड गुड। और पास्ट पार्टिसिपल कहाँ यूज करते हैं हम? परफेक्ट टेंस में, शाबाश। I went to the store yesterday, you watched a movie last night. इस तरह से बेटा ये इस टेंस का स्ट्रक्चर है अफर्मेटिव का।
Past continuous tense कैसे बनता है? इसमें सब्जेक्ट होता है, उसके बाद आपका हेल्पिंग वर्ब, और पास्ट कॉन्टिन्यूस के हेल्पिंग वर्ब क्या है? वॉज और वर। सिंगुलर्स के साथ वॉज, प्लूरल के साथ वर। और present participle, once again present participle क्या है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, इन दोनों को मिला दें तो जो फॉर्म ऑफ वर्ब बनती है उसको कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, और उसके बाद ऑब्जेक्ट। इसका नेगेटिव वंस अगेन अभी फॉर्मूला आपको बताया है कि जहां पर हेल्पिंग वर्ब आता है उसके नेगेटिव बनाने के लिए नॉट ऐड कर दें, और अगर हेल्पिंग वर्ब को आप स्टार्ट में ले आए तो ये इसका इंटेरोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। और इसमें देखें कभी भी आपने क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलना, क्योंकि बेटा इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क ना लगाएं तो it's a mistake. Alright, okay, so let's practice. अभी जो हमने टेंसेस रिवाइज किए हैं इनको हम एक एक्टिविटी में अगेन प्रैक्टिस करते हैं। Read a short story with sentences in different tenses, take turns reading aloud and identifying tense and discuss why each tense. और ये ज़रूर आपने बताना है टीचर को कि मैंने कैसे इस टेंस को आइडेंटिफाई किया। So pause the video, enjoy the activity and then come back. Yes my dear children, are you done with it? Good job, smart. अब आपने इन, जो भी हमने प्रैक्टिस की है इसको अपनी बुक के पेज नंबर 58 पर प्रैक्टिस करें। एक्टिविटी नंबर सी है, इसके जितने भी सेंटेंसेस दिए हुए हैं सबको आपने बुक के ऊपर सॉल्व करना है। So complete this work and then come back. Yes my dear children, are you done with it? Okay. और अब आपने ये एक वर्कशीट है, टीचर्स काइंडली इसका प्रिंट लें, उसको फोटोकॉपी करें और सब स्टूडेंट्स को दें ताकि वो मज़ीद वर्ब्स को प्रैक्टिस कर सकें। और here I am giving you homework, use the learned tenses in meaningful sentences. जो टेंसेस आज हमने रिवाइज किए, और बेटा डोंट वरी, जो टेंसेस रह गए हैं इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर्स में हम उनको भी डिस्कस करेंगे। तो ये आपका होमवर्क है, आपने इन टेंसेस के सेंटेंसेस बना कर लाने हैं। That's it for today. Thank you and अल्लाह हाफिज़।